नमस्कार, मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं satya hindi. इस खबर में हम आपको बताएंगे कि झारखंड में tabrez ansari नाम के शख्स की पुलिस लॉकअप में मौत हो गई और पुलिस उसकी लिपापोती में लगी हुई है। क्या, क्या झारखण्ड पुलिस tabrez ansari की मौत के मामले में लिपापोती कर रही है? क्या वह अभियुक्तों को बचाने की कोशिश कर रही है? ये सवाल उठते हैं। ये सवाल इसलिए भी उठते हैं कि पुलिस ने तबरेज की मोटरसाइकिल चोरी के मामले में उसके कबूलनामे को तो दर्ज कर लिया, पर पुलिस की रिपोर्ट में उस बात का कोई जिक्र तक नहीं है कि किस तरह तबरेज की बुरी तरह पिटाई की गई थी। क्या पुलिस को तबरेज की पिटाई के बारे में कुछ भी पता नहीं है? इस पर विश्वास करना मुश्किल है, क्योंकि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो चुका है जिस वीडियो में तबरेज की पिटाई करते हुए दिखाया गया है। तो क्या पुलिस को इसके बारे में, इस वीडियो के बारे में कुछ भी नहीं पता है, या वह अभियुक्तों को बचाने की कोशिश कर रही है? सरायकेला खरसावां की पुलिस ने तबरेज को 18 जून को गिरफ्तार कर लिया। उस पर मोटरसाइकिल चोरी करने का आरोप लगाया गया। उसे गिरफ्तार किया गया और अदालत ने उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया। शनिवार 22 जून को न्यायिक हिरासत में ही तबरेज की मौत हो गई। सवाल ये उठता है कि उसकी मौत कैसे हुई? हिरासत में होने वाली मौत के लिए वैसे भी पुलिस और प्रशासन ही जिम्मेदार होता है, पर पुलिस के पास इस मौत पर कोई संतोषजनक उत्तर नहीं है। यहाँ सोशल मीडिया पर वायरल हो चुके एक वीडियो की अहमियत बढ़ जाती है। एक वीडियो में लोग ज़मीन पर बैठे तबरेज को डंडों से बुरी तरह पीट रहे हैं और कह रहे हैं, बोल जय श्री राम, बोल जय हनुमान। ऐसा बार-बार होता है। तबरोज, तबरेज ऐसा बोलता हुआ सुना भी जा रहा है। इसके बावजूद उसकी पिटाई नहीं थम रही है। लेकिन पुलिस ने अपनी रिपोर्ट में इस वीडियो की कोई चर्चा ही नहीं की। झारखण्ड पुलिस के आईजी ऑपरेशंस आशीष बत्रा ने कहा कि वह धार्मिक आस्थाओं से जुड़े इस तरह के वीडियो पर कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि इस तरह के कई फर्जी वीडियो सोशल मीडिया पर चलते ही रहते हैं। पर मामला यह है कि यदि पुलिस को शक है कि यह वीडियो फर्जी है तो वह उसका फॉरेंसिक जांच भी करवा सकती है। यदि जांच में यह वीडियो सही पाया जाता है तो पुलिस उसे आधार बनाकर आगे की तफ्तीश कर सकती है। यह महत्वपूर्ण इसलिए है कि तबरेज के चाचा मकसूद आलम का कहना है कि उन्होंने जब तबरेज से पुलिस लॉकअप में मुलाकात की थी तो वह बेहद कमज़ोर लग रहा था, वह बोल भी नहीं पा रहा था। यह महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि सिविल अस्पताल के रिकॉर्ड के मुताबिक तबरेज के शरीर पर चोट के 3 निशान हैं। यदि तबरेज की देह पर चोट के निशान हैं तो उसकी जांच तो होनी ही चाहिए।
पुलिस को यह तो पता लगाना ही चाहिए कि ये चोटें कैसे लगी, लेकिन पुलिस तो इसकी चर्चा ही नहीं कर रही है। हालांकि बाद में पुलिस ने धतकीडीह से 11 लोगों को गिरफ्तार किया और दो जवानों को सस्पेंड कर दिया, लेकिन इस मामले से यह साफ नहीं हो पाया कि तबरेज की हत्या कैसे हुई, तबरेज की मौत कैसे हुई। ये मामला झारखंड का है। ये मामला उसी झारखंड का है जहां कुछ दिनों पहले एक मुसलमान मांस व्यापारी की पीट पीट कर हत्या कर दी गई थी। उस पर गोमांस रखने का आरोप लगाया गया था। बाद में अभियुक्तों को सजा हुई। उसके बाद अभियुक्तों को अपर कोर्ट में जमानत मिली और जमानत मिलने के बाद उसका स्वागत किया उन लोगों का फूल माला पहना पहनाकर किसने? नरेंद्र मोदी सरकार में, उस समय के नरेंद्र मोदी सरकार में वित्त राज्य मंत्री जयंत सिन्हा, जो झारखंड के ही हजारीबाग के सांसद भी हैं। इस बार भी जयंत सिन्हा जीत चुके हैं, हालांकि वो इस बार मंत्री नहीं हैं। तो मामला फिर लौटकर वहीं पहुंचता है कि तबरेज की मौत कैसे हुई और इसकी मौत के लिए जिम्मेदार कौन है। आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com पर हम आपको दिखाते हैं देश विदेश की खबरें, राजनीति की खबरें और उनका विश्लेषण। आप हमें सब आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। देखते रहिए satya hindi dot com.